हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स देखिए, अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है और अचानक से आंधी तूफ़ान आया और अभी सूरज ढला है बस्ट। और अभी देखिए अंधेरा होना स्टार्ट हो गया था, तो मैंने सब जगह की लाइट्स जला दी है। और बाहर मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत तेज़ हवा चल रही थी अभी, और हवा चलने के बाद देखिए बारिश शुरू हो गई है। और ये बारिश रुकती नहीं है, बहुत ज़ोर से बारिश होती है। और मतलब एक बार की बारिश जो होती है ना, बहुत तेज़ वाली, वो हो ही जाती है। उसके बाद मैं घर आ गई थी, शायद दरवाजे वगैरह बंद कर दिया और यहाँ पर मैं रात के खाना बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो ये है चावल, और चावल को मैं भिगोने के लिए रख दी थी दोपहर के टाइम पर। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसको मैं धो कर ही इसको भिगोने के लिए रखी थी, लेकिन फिर से एक दो और पानी से धो दी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसको ना मुझे पीसना है, बहुत अच्छे से इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो बस मैंने मिक्सी के जार में ले लिया है, दो बार में ही ये पीस जाता है। और मैंने बहुत ज़्यादा नहीं भिगोई थी चावल, जितना हम लोग के लिए रात में हो जाए उतना ही मैंने लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका मैंने बहुत अच्छे से पेस्ट बना लिया है, बहुत पतला मैंने पीस लिया है, जितना ये पतला पीस सके उतना। और उसके बाद देखिए इसको मैं कटोरी में निकाल दूंगी। और अभी एक बार और बचा था तो उसको भी मैं पीस के तैयार कर लेती हूँ। और अभी आप लोग सोचोगे मैं बना क्या रही हूँ, तो फ्रेंड्स आज मैं रात के खाने में ना यही मैं बनाऊँगी, इसी चावल का रोटी बनाऊँगी, जिसे नीर डोसा बोला बोलते हैं बहुत कोई, और हम लोग तो इसे अरवा चावल का छिलका बोलते हैं। तो ये देखिए छोटा सा नारियल था मेरे घर में, तो इसको मैंने फोड़ दिया है। इसका देखिए मैं पानी निकाल रही हूँ गिलास में। और इसको देखिए अभी मैं ना कद्दूकस करके नारियल को फिर इसी में डाल दूँगी और इसको पीस दूँगी। तो नीर डोसा में ये जो नारियल है ना, इसको भी, इसका फिर बहुत अच्छा स्वाद आता है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैं पानी डाल रही हूँ और इसका बिल्कुल पतला बैटर बनाना है और पतला ही रहता है नीर डोसा के लिए एकदम, जैसे कि जितना चावल रहता है ना उसका डेढ़ गुना पानी हमें लेना पड़ता है।
उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये आ, मैंने ना थोड़ा सा तेल लिया, उसको पूरा फैला दिया है। और ये जो तवा है ना, ये मेरी आ, मैं सिर्फ कभी-कभी ही निकालती हूँ, ये रोज़ इस तवा पे नहीं बनाती क्योंकि ये बहुत ज़्यादा भारी है। ये कास्ट आयरन का तवा है, इसमें ना जल्दी चिपकता नहीं है। अगर इस टाइप का कुछ भी मैं रोटी वगैरह बनाती हूँ तो बहुत अच्छे से इसमें बन जाता है। और ये देखिए, इसको एक ही तरफ पकाना रहता है नीर डोसा को, तो एक मैंने ढक दिया था। और ये देखिए, इसी तरह से जितना भी है बाकी का मैं सब बना के रेडी कर लेती हूँ। और ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत दिनों के बाद बना रही हूँ तो ये बहुत हेल्दी भी है और कभी-कभी खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसके साथ ना अगर चटनी रहे या फिर तरी वाली कोई भी सब्जी रहे, कोई भी सब्जी के साथ इसे आ, हम मेरे घर में तो सबको ही खाते हैं और अपना अपना पसंद रहता है सबका कि किसके साथ ज़्यादा अच्छी लगती है, कौन किसके साथ क्या खा रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ना बहुत पतला रहता है इसका बैटर, लेकिन ये ना जब नीचे जब सिक जाता है तो ये अपने आप ये उखड़ने लगता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। इसमें सिर्फ मैंने नमक डाला है और कुछ भी मसाला मैं नहीं डाली हूँ। और ये देखिए, ये नीर डोसा बन के रेडी हो गया है। और इसके साथ मैं बनाई थी आलू और ये ये उड़द दाल की बड़ी की सब्ज़ी थी और ये तरी वाली सब्ज़ी है, टमाटर भी मैं इसमें अच्छा खासा मैंने डाला था। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट मॉर्निंग मैं आप सभी साथ मिल रही हूँ। ये बच्चे दोनों स्कूल जा रहे हैं, रेडी हो गए थे और रात में बारिश हुई थी ना, तो सुबह इतनी खिली खिली धूप निकल रही थी, सूरज की किरण से ही आपको पता चल रहा होगा कितनी अच्छा मौसम हो रखा था। पर ठंडी हवा चल रही थी तो ठंड लग रही थी सुबह सुबह। उसके बाद बच्चों के जाने के बाद किचन का हाल मेरा कुछ इस तरीके का दिखता है और ये रोज़ का कहानी है। जब बच्चों का स्कूल रहता है तो रूटीन अलग रहता है, जब छुट्टी रहती है बच्चों की तो अलग रहता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, किचन मेरा कुछ ऐसे ही मैसी सा लगता है, पूरा इधर सामान उधर सामान बिखरा रहता है क्योंकि बच्चों को जल्दी भेजना रहता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो तवा है ना, दोनों तवा को मैं धो रही हूँ सबसे पहले। और मुझे ना मुश्किल से किचन बीस से पच्चीस मिनट लगता है और इतना क्लीन मेरा ये डेली का रूटीन है और क्लीनिंग प्रोसेस सेम ही रहता है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले सुबह तो मैं इनके लिए रोटी वगैरह कुछ बनाती हूँ या फिर सूखी सब्ज़ी, तो उसके लिए अभी रात में मैं ये तवा नहीं धो के रखी थी तो मैं सुबह धो ले रही हूँ, कभी-कभी रात में ही धो लेती हूँ। सुबह ये जो कटोरी वगैरह सिंक में आप देख रहे हो ना, ये सुबह के बर्तन इतने गंदे हुए हैं, तो इसको भी अभी मैं सारा किचन जब साफ़ करूँगी तो फिर अभी मेरा लगभग ना किचन में बहुत ज़्यादा समय जाता है। सिर्फ मैंने अभी झाड़ू किया है, अयान सोया हुआ है तो फटाफट काम कर लेती हूँ। यहाँ पर ये जो दोनों तवा है ना, मैं बहुत कम, बहुत शायद ही मैं ईंटे से धोती हूँ। बाकी मेरा जो डेली ऐसे धोने वाला जो रहता है ना, जूना तार वाला, उसी से धो देती हूँ तो क्लीन हो जाता है और साफ़ सुथरा हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरी कास्ट आयरन वाला तवा है, इसमें जैसे कि मैंने बताया कि इसमें मैं डेली रोटी नहीं बनाती हूँ, कभी-कभी बनाती हूँ। तो ये ना इसको मैं अच्छे से रखती हूँ ताकि इसमें जंग ना लगे, क्योंकि रोज़ बनाने से ना उसकी केयर भी हो जाती है और जब रखी चीज़ रह जाती है तो उसमें जंग लगती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, कोई सा भी ऑयल हम ले सकते हैं और लोहे की कोई भी चीज़ हमें इसी तरीके से ही रखनी चाहिए। ऑयल को मैंने फैला दिया है, चारों तरफ ग्रीस कर लिया है, उसको फिर मैं रख दूँगी। उसके बाद सबसे पहले ये जो चकला और बेलन है उसको मैं कभी भी उससे नहीं धोती हूँ, साबुन वगैरह से, क्योंकि लकड़ी की चीज़ है। और ये जो था ना मार्बल का मेरा चकला, उसे भी मैं पानी से हमेशा धो के रख देती हूँ सबसे पहले। उसके बाद अब बारी आई गैस की, तो गैस चूल्हे को मैं पहले सब ये सारा निकाल देती हूँ, जितनी निकालने वाली चीज़ रहती है, खाली बर्नर को रहने देती हूँ। और जब मैं कभी डीप क्लीनिंग करती हूँ किचन का तो उस टाइम बर्नर वगैरह सब चीज़ निकाल के धोती हूँ। और फ्रेंड्स, मेरा ये वाला जो चूल्हा है ना, ये बहुत जल्दी क्लीन हो जाता है। पहले वाला चूल्हा भी बहुत जल्दी क्लीन हो जाता था, लेकिन इसमें गीले कपड़े से बस एक बार वाइप करती हूँ ना तो साफ़ ही हो जाता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं गीले कपड़े से गैस चूल्हे को साफ़ कर लूँगी। यहाँ पर जानते हो फ्रेंड्स, मैं ना ये वाला जो काम है ये दिन में सिर्फ एक बार सुबह करती हूँ ना, मेरा किचन दिन भर साफ़ रहता है। फिर मैं दोपहर का खाना बनाती हूँ तो इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता है, क्योंकि ना मेरा सुबह ही सारा काम हो जाता है, तो फिर दिन में हाथों हाथ करती ही जाती हूँ तो इतना गंदा नहीं होता है। और दोपहर का मैं सिर्फ मुझे बर्तन धोने का काम रहता है तो वही करती हूँ बस। और daily routine में हम इतना अगर काम को शामिल कर लेना, मतलब कि किचन की, तो हमारा किचन कभी भी ऐसे बहुत ज़्यादा फुर्सत से डीप क्लीनिंग करने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बाकी तो अपना अपना सबका क्लीनिंग करने का तरीका रहता है, पर मेरा यही है। और जब मैं डीप क्लीनिंग करती हूँ तो जो मेरे मसाले रखे रहते हैं, दाल वगैरह के डब्बे हैं, वो सब मैं करती हूँ। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, काउंटर टॉप के नीचे भी मैंने साफ़ कर लिया और जहाँ मैं तेल और ये रखती हूँ ना चम्मच वगैरह, उसको भी मैं हटा के एक बार ज़रूर साफ़ करती हूँ, क्योंकि ना अगर हटा के एक बार बस ये कर लेती हूँ ना तो फिर दिन भर की छुट्टी मिल जाती है। और बाय चांस अगर कहीं हम चले जाते हैं एक दो दिन के लिए तो फिर हमारा घर ना साफ़ रहता है, बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली कहीं चिपका कहीं कोने में गंदा नहीं दिखाई देता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरे जितने भी इधर का है ना काउंटर टॉप का एरिया, इधर भी मैं चीज़ों को हटा के एक बार साफ़ कर ही लेती हूँ। उसके बाद मेरा जितना भी यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ें हैं, जैसे कि मिक्सर और ये मेरा आटा वाला मिक्सर और जो केटल है ये, इन, इसको ना मैं सूखे कपड़े से ऊपर ऊपर की सफाई कर देती हूँ। ये मैं रोज़ नहीं करती हूँ, ये कम से कम दो दिन में तीन दिन के बाद ही करती हूँ, क्योंकि इतना गंदा होता नहीं है। और बस सूखे कपड़े से धूल जितनी एक पड़ती है, अगर मैं आटा वाले मिक्सर में अगर मैं आटा गूंथती हूँ तो हल्का फुल्का लग जाता है ऊपर नीचे, तो वो बेकार दिखता है। तो दो तीन दिन में ये सूखे कपड़े से इसकी धूल वगैरह हटा देती हूँ। और यहाँ पर देखिए अब मेरा किचन कितना साफ़ लगने लगा है। उसके बाद सिंक में थोड़े बहुत बर्तन है, ये सुबह इतने बर्तन तो होते ही हैं, क्योंकि बच्चे जो खा के जाते हैं, दूध वगैरह पी के जाते हैं, बस उतना ही रहता है। और ये देखिए यहाँ से जितना मतलब कि है गंदगी वो सब मैं अभी डस्टबिन डाल के आऊँगी। और सुबह मेरा जो ये वाला एरिया है, सिंक वाला एरिया, ये थोड़ा सा गंदा लगता है, लेकिन सुबह मैं हमेशा रोज़ जब भी मैं बर्तन धोती हूँ ना, नल वगैरह इतना मेरा साफ़ करने का ये मैं सोचती हूँ कि मेरा साफ़ रहेगा ना तो ज़िद्दी मैल नहीं जमेगा, तो इसी वजह से मैं इतना क्लीन रखती हूँ ये वाला एरिया। और देखिए सबसे पहले मैं बर्तन धो लूँगी और जो मेरा सिंक भी रहता है ना, तो बर्तन धोने के बाद उसको भी मैं धोना सही समझती हूँ। तो बस देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने <laughs> ये काउंटर टॉप साफ़ कर लिया, क्योंकि बर्तन धोने के बाद यही मैं रखूँगी। और आप सभी के एक दो कमेंट भी आते हैं कि आप एक बास्केट ले लीजिए गीले बर्तन रखने के लिए। मेरे पास ना वो बास्केट था, लेकिन आ, मेरे पास मतलब इधर उधर हुआ ना तो फिर वो टूट फूट गया और अब मैंने फिर बाद में लिया नहीं, क्योंकि मैं हमेशा यहीं रख देती हूँ। तो पानी मेरा ऐसा स्लैब बना हुआ है ना कि पानी मेरा नीचे नहीं आता है, वो सिंक में ही जाके गिरता है। थोड़ा सा ऐसे ढलान टाइप का है, इसी वजह से मुझे ज़रूरत नहीं लगता है। और देखूँगी लगेगा मुझे ठीक तो मैं लूँगी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ना सिंक भी मैं अभी धो देती हूँ। इसके लिए मैंने अलग से एक रखा है प्लास्टिक, उसी से थोड़ा रफ प्लास्टिक है, तो उसको मैं इस सिंक को हमेशा बर्तन धोने के बाद इसको भी मैं मांज देती हूँ। और उसके बाद जितना मेरा जो बार है उसको भी मैं धो के रखूँगी। और ये जितना भी मेरा वो जो जूना वगैरह है ना उसको भी एक बार धो के रख देती हूँ। अगर इसी तरह रखूँगी ना तो उसमें से स्मेल आने लगती है। और फिर बर्तन अभी अब नहीं धुलेंगे, मेरा जो सुबह का काम हो गया, किचन साफ़ हो गया, नाश्ता वगैरह बना हुआ है तो नहा के सिर्फ खाना है और दोपहर का सिर्फ खाना बनाना है। तो जितना काम रहता है सुबह ज़्यादा रहता है। और इतना एरिया देखिए अभी मैंने जूने से ही पूरा साफ़ कर दिया ना तो हमेशा साफ़ ही रहता है। तो अभी देखिए सिंक भी मेरा पूरा चकाचक क्लीन हो गया है। और इतना साफ़ अगर किचन रहता है ना तो मन लगता है किचन में काम करने का, खाना बनाने का दिल भी करता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सारा पानी इतना मैं नहीं सूखने देती हूँ और सिर्फ बर्तन स्टैंड में लगा के रख देती हूँ।
तो बस अभी लास्ट मैंने इतना दूर और पहुँच दिया है और बस अभी मैं जा रही हूँ। अयांश को अभी नहीं उठाए तो अगर वो उठ जाता है ना, फिर उसको मैं खिलाने पिलाने लगती हूँ, फिर बाकी का बाद में करती हूँ काम। यहाँ पर देखिए दूध आ गया था तो दूध मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। और पहले मेरा किचन आपने देखा और अब देखिए मेरा किचन कितना साफ़ हो गया है। हाथों हाथ काम करने से डेली अगर हम पंद्रह से बीस मिनट अगर अपने किचन में देते हैं ना तो हमारा किचन पूरा साफ़ ही रहता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, नीचे का जो फर्श है इसको भी मैं पोछा लगा देती हूँ। वैसे तो मॉप से ही मैं पोछा लगाती हूँ, लेकिन किचन को हमेशा हाथ से लगाती हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना थोड़ा ज़्यादा अच्छे से मतलब कि मॉप से उतना लग नहीं पाता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि हाथ से ही लगाऊँ, इसका एक अलग पोछा मेरा किचन में ही नीचे रहता है। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मेरा सारा काम ख़त्म हो गया है किचन का, और मैंने रात से व्लॉग स्टार्ट किया था, सुबह मैं ख़त्म कर रही। तो आपको ये व्लॉग मेरा कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे अच्छी से नए वीडियो के साथ। Bye bye.